अंतर्राष्ट्रीय विधि के जो विषय हैं, जिन पर हमारी चर्चा रहनी है, एक राज्य और एक व्यक्ति। सबसे पहले हम राज्य पर चर्चा कर रहे थे। प्रथम भाग में राज्य शब्द है, उसका क्या अर्थ है? Lawrence, Oppenheim, professor Hart, Stark, इन सब की परिभाषाएँ हमने पढ़ी। साथ ही राज्य के जो आवश्यक तत्व हैं, जिसमें 1933 की जो मॉन्टेवीडियो संधि है, उसका अनुच्छेद जो एक है, उसके अनुसार राज्य के जो चार आवश्यक तत्व हैं। इसके अलावा ओपेनहाइम ने जो चार राज्य के आवश्यक तत्व बताए, जैसे जनसंख्या, एक निश्चित क्षेत्रीय देश, सरकार तथा प्रभुत्व संपन्नता। और जो चौथा तत्व है ये प्रभुत्व संपन्नता, इसी पर हमारी आज की चर्चा रहेगी। प्रभुत्व संपन्नता की धारणा, यानी कॉन्सेप्ट ऑफ़ सॉवरेंटी। विधि शास्त्रियों के अनुसार केवल प्रभुसत्तात्मक राज्य ही राज्यों के परिवार के सदस्य होने के अधिकारी हैं। यानी जो राज्यों के परिवार हैं, उनका सदस्य वही राज्य हो सकता है जो राज्य प्रभुसत्तात्मक है। आस्टिन के अनुसार यदि कोई अवधारित उच्चतर मनुष्य जो किसी समय उच्चतर की आज्ञा पालन करने का आदि नहीं है, किसी निश्चित समाज के अधिकतर लोगों से आदतन अनुपालन करवाता है तो उस समाज में वह अवधारित उच्चतर व्यक्ति प्रभुत्व संपन्न है तथा वह समाज जिसमें उच्चतर भी शामिल है तथा वह समाज एक राजनीतिक तथा स्वतंत्र समाज है। आस्टिन की जो परिभाषा है वो बहुत महत्वपूर्ण है, इसको एक बार दोबारा ध्यान से सुनिए। आस्टिन क्या कहता है? यदि कोई अवधारित उच्चतर मनुष्य, यदि कोई अवधारित उच्चतर मनुष्य जो किसी समय उच्चतर की आज्ञा पालन, किसी भी समय उच्चतर की आज्ञा पालन करने का आदि नहीं है, किसी निश्चित समाज के अधिकतर लोगों से वह आदतन अनुपालन करवाता है तो उस समाज में वह अवधारित व्यक्ति प्रभुत्व संपन्न है। यानी खुद आज्ञा का पालन नहीं है किसी उच्चतर की, और समाज के लोगों से वह आज्ञा का पालन करवाता है तो वह जो उच्चतर व्यक्ति है वह प्रभुत्व संपन्न है। और वह समाज जिसमें वो खुद भी शामिल है, एक राजनीतिक और स्वतंत्र समाज है। तो इस प्रकार आस्टिन के अनुसार प्रभु सत, प्रभुत्व संपन्नता के सकारात्मक तथा नकारात्मक दो तत्व होते हैं।
यानी यहाँ जो आस्टिन की परिभाषा है, उसमें प्रभुत्व संपन्नता के दो तत्व निकल कर आए, एक सकारात्मक और एक नकारात्मक। सकारात्मक तत्व यह है कि समाज के अधिकतर लोग अवधारित सामान्य उच्चतर की आज्ञाओं का पालन करते हैं, तथा नकारात्मक तत्व यह है कि उच्चतर किसी व्यक्ति अन्य उच्चतर की आज्ञा पालन करने का आदि नहीं है। यानी उच्चतर की आज्ञा का पालन समाज के लोग अधिकांश तक करते हैं तो ये तो एक उसका प्रभुत्व संपन्नता का सकारात्मक तत्व हो गया। और स्वयं जो उच्चतर है वो किसी की आज्ञा का पालन करने का आदि नहीं है तो वो उसका एक प्रभुत्व संपन्नता का क्या हुआ? नकारात्मक तत्व हुआ। पामास विवाचन में मैक्स ह्यूबर ने प्रभुत्व संपन्नता की परिभाषा दी है। मैक्स वेबर क्या कहते हैं? दूसरे राज्यों के संदर्भ में प्रभु सत्ता का अर्थ स्वतंत्रता है। पृथ्वी के किसी भाग पर स्वतंत्रता का अर्थ यह है कि वह राज्य किसी दूसरे राज्य के हस्तक्षेप के बिना राज्य के कार्य को पूरा करे। तो ये एक मोटी मोटी आस्टीन की प्रभुत्व संपन्नता की जो धारणा है, उसकी एक परिभाषा हुई। आधुनिक समय में जीन बोदिन, यानी जिनको हम बोंदा कहते हैं, पॉपुलर नाम बोंदा है, जीन बोदिन नाम के विद्वान ने पंद्रह में अपनी एक पुस्तक लिखी थी, De Republic. De Republic Republic Plato की है और डी रिपब्लिक बोंदा की है। डी डी ई डी हो गया और R E P U B L I C public, यानी डी रिपब्लिक। तो बोंदा ने पंद्रह में अपनी पुस्तक डी रिपब्लिक में प्रभु सत्ता या प्रभुत्व संपन्नता की धारणा प्रस्तुत की। उनके अनुसार प्रभु सत्ता का आवश्यक तत्व प्रभु सत्ता वाले शासन की कानून बनाने की शक्ति से है। प्रभु सत्ता वाले शासन की कानून बनाने की शक्ति से है, क्योंकि शासक स्वयं कानून बनाता है, इसलिए वह स्वयं कानून से बाध्य नहीं होता है। परंतु शासक भी देवी कानून से बाध्य होता है। परंतु धीरे धीरे प्रभु सत्ता का अर्थ निरंकुशता लगाया गया। हॉब्स ने सोलहवीं शताब्दी में अपना विचार प्रकट किया कि प्रभु सत्ता का अर्थ एक पूर्ण तथा निरंकुश शक्ति है। हॉब्स समझौतावादी विचारक है। लेवियाथन ने एक पुस्तक लिखी थी उसने। तो हॉब्स ने सोलहवीं शताब्दी में जो अपना विचार दिया, उसमें कहा कि प्रभु सत्ता का अर्थ एक पूर्ण और निरंकुश शक्ति है। और आस्टिन के अनुसार प्रभु, प्रभुत्व संपन्नता अविभाज्य तथा असीमित होती है तथा उसमें निरंतरता होती है। अंतर्राष्ट्रीय विधि प्रभुत्व संपन्नता का एक अच्छा उदाहरण है आत्मनियमन का सिद्धांत। यानी आत्मनियमन का जो सिद्धांत है, वो अंतर्राष्ट्रीय विधि प्रभुत्व संपन्नता का एक अच्छा उदाहरण है।
आत्मनियमन के सिद्धांत के अनुसार राज्य अंतर्राष्ट्रीय विधि को इसलिए मानते हैं क्योंकि अपनी सहमति द्वारा उन्होंने उस संबंध में अपनी शक्तियों को कम कर दिया है। ये सिद्धांत राज्य की प्रभुत्व संपन्नता पर आधारित है। इस सिद्धांत के जो मुख्य प्रवर्तक हैं वो एंजिलोटी और ट्रिपेल हैं। कौन से सिद्धांत के? आत्मनियमन के सिद्धांत के। जैसा कि हम पहले प्रभु सत्ता पर चर्चा रही है, हमारे जो पूर्व के पाठ्यक्रम है उसमें ये अध्याय रहा है। इस सिद्धांत की जो बात की, कौन से सिद्धांत की? आत्मनियमन के सिद्धांत की, जो प्रवर्तक थे एंजिलोटी व ट्रिपेल। आत्मनियमन का सिद्धांत वैसे देखा जाए तो उचित नहीं प्रतीत होता है तथा विधि शास्त्रियों ने उसकी कड़ी आलोचना की है। वर्तमान में राज्यों की प्रभुत्व संपन्नता के विषय में क्रांतिकारी परिवर्तन आए हैं। वर्तमान समय में यह कहना उचित नहीं है कि प्रभुत्व संपन्नता आवश्यक रूप से अविभाज्य व असीमित है। सामान्यतः एक तथा समान क्षेत्र पर एक ही प्रभुत्व संपन्न राज्य हो सकता है, परंतु व्यवहार में इसके अपवाद अलग हो सकते हैं। तो ये हमारा प्रभुत्व संपन्नता की जो धारणा है, जो अवधारणा है, कॉन्सेप्ट ऑफ सॉवरेंटी, ये रहा है। और इसके बाद में हम राज्यों की समानता का सिद्धांत, फिर अनेक प्रकार के राज्य, गैर राज्य इकाइयाँ, इन सब चीज़ों पर हमारी जो चर्चा है वो आगे की रहेगी। यानी जैसे राज्यों की समानता के सिद्धांत के अलावा जैसे मैं बताया ना, अनेक प्रकार के राज्य होते हैं, जैसे या गैर राज्य इकाइयाँ भी होती हैं, तो उनमें जैसे प्रसंधान राज्य है, संघीय राज्य है, सह राज्य है, वशवर्ती राज्य है, संरक्षित राज्य है, इस तरह के हैं ये अलग अलग राज्य हैं। तो इनका जो अध्ययन है वो हमारा आगे के भाग में रहेगा।